हर हर महादेव, जय माँ Parvati. Welcome to my channel, my name is Mohit Makhija. Hopefully आप एकदम बढ़िया कर रहे होगे। महादेव की कृपा आप पे और आपके परिवार पे सदैव बनी रहे। तो आज के वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं, देखो मैंने ना अभी ईशा से दोबारा कुछ शॉपिंग करी है। हाँ, उसके मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा, इंडिविजुअल भी बना दूंगा आप चाहोगे तो। इस बार कुछ नई चीज़ें आई थी तो मैंने कहा वो ट्राई करते हैं, उनको मंगाते हैं और रिव्यू भी कर देंगे, पर वो बाद में पहले अभी रिसीव हो जाए। तो हाँ, बैक टू द पॉइंट की मैंने वहाँ से शॉपिंग कैसे करी, कैसे मंगाते हैं, कैंसिलेशन का क्या है और अभी डिले क्या चल रहा है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था how to shop from Isha, मैं आई बटन में डाल दूंगा, वो आप चेक कर लेना। ये उसका लेटेस्ट वर्जन है 2024 वाला, वो बहुत पुराना था, तब मैं नया नया था तो वॉइस भी ऐसी है, ज़्यादा मुझे ठीक से आ नहीं रहा था। तो अभी मैंने कहा दोबारा अच्छे से दिखाते दिखा देते हैं और उनकी वेबसाइट भी अपडेट हो गई है। तो बस कुछ नहीं करना, आप यार ये वीडियो देख लेना, मैं उसमें बड़बड़ाऊंगा, आप वो सुन लेना। अगर आपको शॉपिंग करना देखना है ईशा से कैसे करते हैं, ठीक है, तो लेट्स बिगिन। और हाँ, इंस्टा आईडी भी आपको दिख रही है, आप चाहे तो फॉलो कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग कुछ लंबी शंबी बात करनी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। तो बस चलते हैं, वीडियो देखो आप।
तो सबसे पहले आप अपनी गूगल क्रोम या जहाँ से भी आप ओपन करना चाहो वहाँ पर बस आप, आप ईशा लाइफ लिख दोगे तो ये आपका पहला आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर आपको जो भी पहला लिंक दिख रहा है इस पर क्लिक कर दोगे, दूसरे पे भी कर सकते हो। तो इस तरह का कुछ वेब पेज खुल जाएगा। तो उसके बाद सबसे पहले आप लॉगिन या साइन अप करोगे, जो कि आपको इधर दिखेगा राइट साइड में। तो फिर आप लॉगिन या साइन अप पे क्लिक कर दोगे। में सीन ऐसा है कि अगर आप पहले से साइन अप हो तो बढ़िया है, नहीं तो फिर आप अपना मोबाइल नंबर डाल के कर सकते हो, ठीक है। दूसरा तरीका है साइन अप करने का, गूगल विथ गूगल के साथ कर सकते हो, फेसबुक के साथ कर सकते हो। दो तीन तरीके हैं जो ये आपको हेल्प करेंगे। मैं सबसे बेस्ट मोबाइल नंबर मानता हूँ, तो मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, साइन इन कर लेता हूँ, ठीक है। तो आप इसको मोबाइल नंबर डाल के कंटिन्यू करोगे। उसके बाद ये आपसे वेरीफाई करने को बोलेगा, तो आप इसमें ओटीपी डाल दोगे और वेरीफाई कर दोगे। तो ये कुछ इस तरह से वेरीफाई हो जाएगा और आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो अब जो भी आपको परचेस करना है सीधा आपको सर्च करना है। तो हम पहले ऊपर ही पढ़ लेते हैं। मैक्सिमम लोग ईशा से रुद्राक्ष के लिए ही आते हैं। तो सबसे पहले ये जो आप देख सकते हो रुद्राक्ष पे अगर आप कर्सर रखोगे तो आपको पता लग जाएगा इसमें गौरी शंकर है, दो मुखी है, षणमुखी है, आदि योगी विद चेन है, स्फटिक माला है। दूसरा है टेम्पल एंड कॉन्सिक्रेटेड आइटम जो भी होते हैं आप स्क्रीन पे भी पढ़ सकते हो। योगा स्टोर है, इस पे भी आप पढ़ सकते हो। अगर आपको कॉपर बोतल चाहिए, कॉपर ग्लास चाहिए, मग चाहिए। उसके बाद नेचुरल फूड्स हैं, अगर आप कुछ इनसे परचेज करना चाहो, मिलेट, डोसा मिक्सेस, तो ये सब आप पढ़ सकते हो। उसके बाद हेल्दी एंड इम्यूनिटी का कोई भी आइटम अगर आपको खरीदना है तो इन शॉर्ट जो भी आपको खरीदना है आप उस पर क्लिक कर सकते हो और यहाँ ऊपर सर्च बार में सर्च भी कर सकते हो। मैं बेस्ट मानता हूँ कि आप यहाँ से पढ़ लो और खरीद लो। अब जैसे सबसे ज़्यादा लोग रुद्राक्ष के लिए आते हैं तो हम रुद्राक्ष की तरफ ही चलते हैं, तो रुद्राक्ष पर अपन क्लिक कर देंगे। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ जितने भी तरह के इनके पास रुद्राक्ष हैं वो सब यहाँ आपको दिख जाएंगे और सब अवेलेबल होंगे। जैसे कि आप देख सकते हो ढाई हजार वाली माला है, ये है गौरी शंकर है, आदि योगी विद कॉपर चेन है, तीन सौ रुपये वाली जो सबसे फेमस माला है वो है। तो आप ये जो भी है आप ये सब देख सकते हो, ठीक है। तो हम फॉर एग्जांपल इनको ओपन करके भी देख सकते हो, जैसे कि आपने इस पर क्लिक करा।
के बारे में पढ़ सकते हो, जो भी डिटेल है, ठीक है। आप सबसे बेस्ट है एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि हम यहाँ से खरीद पाएंगे नहीं खरीद पाएंगे, तो आप अपना यहाँ डिलीवरी पिन कोड डाल दो, ठीक है। जैसे आप डिलीवरी पिन कोड डालोगे, आप चेक करोगे तो आपका अगर डन दिखाता है तो ही आप आगे प्रोसीड करना, नहीं तो नहीं होगा। जैसे कि मेरा आ गया service in available in quota, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो आप पिन अपना डालना और फिर ही आगे कंटिन्यू करना, तभी ये ले पाएंगे। तो आप यहाँ से बाय नाउ कर सकते हो, एड टू कार्ट कर सकते हो, आप इनके वीडियोस देख सकते हो, चाहो तो डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हो, ये प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन पढ़ सकते हो आप। तो इस तरह आप इसको पढ़ सकते हो और भी डिटेल जो भी चाहे आप पढ़ सकते हो, कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे केयर करनी है, रिव्यूज़ क्या है, ठीक है। तो हम फॉर एग्जाम्पल इसको भी कार्ट में डालेंगे, तो हम इसको एड टू कार्ट कर देते हैं, ठीक है। अभी एड टू कार्ट हो चुका है, आपको मैसेज आ चुका होगा इधर। अब हम वापस देखते हैं कि हमें अब कुछ हेल्दी आइटम चाहिए, तो हम हेल्थ और इस पर क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये खुल जाएगा। हेल्दी जो भी आइटम है, जो भी फेमस आइटम है वो सब आ जाएंगे। जैसे कि नीम और हल्दी की टेबलेट है, और आप पढ़ सकते हो, सब स्क्रीन पे है। त्रिफला चूर्ण है, तो इनको भी आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। तो इस तरह कुछ भी जो भी आप चाहो वो चेक कर सकते हो। अब एक और है कि आप इनके मेन पेज पर आए, ठीक है, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा तो फिर आप इनके ये न्यू अराइवल है इनको चेक कर सकते हो। ये सब इनके न्यू अराइवल हैं, आप इनको देख सकते हो। और इनका अब ये है बेस्ट सेलर, तो हम बेस्ट सेलर पे अभी व्यू ऑल करेंगे तो इसमें जितना भी बेस्ट सेलर रहा है इनका अभी तक का वो सब आ जाएगा। आप इनको पर्टिकुलर को खोल खोल के चेक कर सकते हो और जो भी आपको लेना है आप ले सकते हो। आप बस एड टू कार्ट कर दो। तो ये तो ये तरीका हो गया, इस तरह आप इनसे परचेज कर सकते हो। अब हम देखेंगे कि इसके कार्ट में क्या है और कार्ट पे क्लिक करेंगे तो उससे पहले एक चीज़ देख लेंगे, जैसे कि आप ये है, इसमें आप अपना आप ऑर्डर चेक कर सकते हो, विश लिस्ट चेक कर सकते हो जो भी आपने बनाई है, रिव्यूज़ देख सकते हो जो आपने दिए हैं, ठीक है। आप अपने अकाउंट को चेक कर सकते हो। जैसे अकाउंट पे क्लिक करा तो यहाँ आपके अकाउंट की डिटेल आ जाएगी सारी, जो भी आपने एड्रेस आ जाएगा आपका, और जो भी आपके पुराने ऑर्डर हैं वो आ जाएंगे, ठीक है। और अगर आपका जो भी आप चेंज करना चाहो कुछ भी कॉन्टैक्ट इन्फो वो भी चेंज हो जाएगी। तो इस तरह ये रहेगा। उसके बाद हम सीधा कार्ट पे चलते हैं। तो हम कार्ट पे आ गए और व्यू कार्ट करेंगे। तो अब हम कार्ट पे आ गए तो इन्होंने यहाँ क्लीन लिख रखा है कि डिले इन डिस्पैच चल रहा है ड्यू टू सिस्टम अपग्रेड, तो पाँच दिन का डिले हो सकता है, तो पाँच दिन ये लेके चलना, बाकी छः सात दिन इनके भेजने के। तो ये सब वो आइटम है जो मैं अभी परचेज करने वाला हूँ और जो भी नए पुराने मैं सबका रिव्यू कर दूंगा। तो ये सब वो आइटम है, ठीक है। ये माला हमने जो डाली थी आपके सामने वो है, तो ये वो माला आ गई। अभी मेरे को ये नहीं चाहिए तो इसको हटा के मैं कंटिन्यू करूँगा। तो इसको आप यहाँ से रिमूव कर दो, अभी आपकी रिमूव हो गई, ठीक है। और आपका इस तरफ राइट साइड में समरी दिखा देंगे कि आपका शिपिंग लग रहा है, ऑर्डर कितने का हुआ, और कुछ आपको रिमूव करना तो आप कर सकते हो सीधे। तो और अगर आपके पास आ, कोई वाउचर है तो आप यहाँ डाल सकते हो। वैसे मेरे पास कोई वाउचर नहीं है तो हम इसको प्रोसीड करेंगे।
तो यहाँ आपका एड्रेस आ गया और जो भी आपके कार्ट में रिव्यू है आप यहाँ से कर सकते हो और चाहो तो इधर से इसको एडिट भी कर सकते हो। पर हमें अभी कुछ एडिट करना नहीं है, हमें प्रोसीड ही करना है, तो हम वापस प्रोसीड पे ही चलेंगे। इसके बाद लेफ्ट साइड पे आपका एड्रेस आ गया और इधर अगर आप कुछ भी रिव्यू करना चाहो तो शिपिंग चार्ज अपना ज़ीरो लग रहा है क्योंकि अपन साढ़े नौ सौ साढ़े नौ सौ से ऊपर इसको परचेज कर रहे हैं। साढ़े नौ सौ से नीचे रहेगा तो निन्यानवे रुपये शिपिंग चार्ज लगता है। जैसे ही सब कुछ हो गया तो हम उसके बाद प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर देंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि हम इसको पे करने वाले हैं। तो ये कुछ पेमेंट ऑप्शन है, debit card, credit card, net banking, wallet, UPI, पर अभी भी इसमें सीओडी नहीं है। तो हम जल्दी जल्दी डिटेल फिल कर देते हैं, फिर मैं मेक पेमेंट कर देता हूँ। तो मैंने अपनी सारी डिटेल फिल कर दी है। अब हम सीधा इसको मेक पेमेंट पे क्लिक करते हैं।
तो देखा आपने किस तरह वहाँ से शॉपिंग करते हैं। अब इसमें जो मैंने प्रोडक्ट्स मंगाए थे वो मैं रिव्यू करूंगा, ठीक है। मैं अलग-अलग भी कर दूंगा या अनबॉक्सिंग वाला डाल दूंगा, तो वो अपन बाद में देखेंगे जब मेरे को प्रोडक्ट रिसीव होंगे। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बाद में बताऊंगा कि कितना टाइम लगता है रिसीव होने में इन प्रोडक्ट्स को, तो वो वाला जो मैं वीडियो डालूंगा उसमें मैं आपको बता दूंगा कि रिसीव होने में कितना टाइम लगता है। तो अभी कुछ पॉइंट्स है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ इसी वीडियो में। देखो, जो कैंसिलेशन का है ना ईशा का, वो आप नहीं कर सकते, आपको मतलब वहाँ वेबसाइट से नहीं कर सकते, ईशा को मेल करके, ठीक है। आपको कैंसिलेशन करना है बिफोर शिपिंग। वैसे तो ये शिपिंग करते नहीं है दो दिन से तीन दिन से पहले, तो उससे पहले आप जितना जल्दी मतलब पहले आप कर दोगे ना कैंसिलेशन का इन्फॉर्म कर दोगे तो बेटर रहेगा, ठीक है। सुबह करोगे तो ज़्यादा है क्योंकि वहाँ पर रात को रिप्लाई वो नहीं देखेंगे, मतलब ऐसे होता है ना फाइव टू सेवन का वाला टाइम, ऐसा कुछ टाइम है, तो आप पहले कर दोगे जितना उतना ज़्यादा अच्छा है, तो वो कैंसिलेशन कर देंगे। अब रिफंड कब आएगा उसका, देखो सात से दस दिन लग सकते हैं, ज़्यादा भी लग सकते हैं। इसमें एक्सक्लूडिंग है, देखो जो हॉलीडेज होती हैं और एक शनिवार रविवार, ये सब एक्सक्लूडिंग है। तो इसके अलावा जो भी बिजनेस डेज होते हैं उसमें वो आपको कर देंगे। तो मैं तो आप मानूंगा सात से पंद्रह दिन मान लो, लेकिन ये है कि पैसे आ जाते, मेरे आ गए हैं आपके भी आ जाएंगे, पैसे ऐसे गुम नहीं होते। थोड़ा बहुत कभी कभी यार वो तो अमेजोन फ्लिपकार्ट पे भी हो जाता है बड़े बड़े, तो यह तो अभी ठीक है ना, तो यहाँ भी हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन सात से दस दिन में वो कर देते हैं पैसे। इसके बाद है कि यार हमारा कुछ चीज़ डिफेक्टिव आई, रिफंड करनी है तो क्या, तो रिफंड एक्सचेंज जो भी है वो हो जाएगा। मैं आपको एक सजेशन दूंगा, किसी से भी लो, जब भी आप ओपन करो एक वीडियो बना लो तो बहुत अच्छा प्रूफ रहता है। तो ईशा को भी आपको प्रूफ दे देना, आप जब भी अनबॉक्स करोगे तो बता देना उनको ये ये प्रोडक्ट डिफेक्ट आया है तो प्लीज इनको आप रिफंड ले लो या रिटर्न कर दो या एक्सचेंज कर दो, वो आप सोल्यूशन ले लेना उनसे। देखो थोड़ा टाइम टेकिंग है इनका प्रोसेस, लेकिन ये है कि हो जाता है, पर अब क्या करें, अब जैसा है ऐसा ही है। इसके बाद है कि वो तो मैं आपको बता दूंगा कि कब आएगा प्रोडक्ट, कितना टाइम लगता है, लेकिन मैं आपको कह दूं कि सात से दस दिन लगते हैं आप तक आने में। और अभी मैंने अभी जो अभी अभी के लिए शायद वो, क्योंकि उनका अभी अपडेट हो रहा है वेबसाइट, तो ये वीडियो के बाद वो ठीक कर देंगे, तो ज़्यादा उसको कंसिडर मत करना। लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में पाँच दिन का डिले तो वो चल रहा है, पाँच दिन ये लेंगे, उसके बाद अगर कोई हॉलीडेज वगैरह हुई तो वो भी ऐड हो जाएगा, उसके बाद जाके शिप करेंगे। अब शिप के बाद भी सात दिन लगते हैं आने में, तो अभी थोड़ा जो प्रेजेंट टाइम पे ये जो टाइम चल रहा है तो अभी टाइम ज़्यादा लग रहा है। और ये उन्होंने वेबसाइट पे मेंशन कर रखा है कि पाँच डे का डिले है शिपिंग में, अगर आपको सही लगता है तो ये ऑर्डर करें, नहीं तो रुक जाएं अभी। इसके बाद है कि इनका अभी भी है ना हर पिन कोड पे नहीं है, तो आप अपना पहले पिन कोड डाल देना, चेक करना, प्रोडक्ट के नीचे ही होगा। जब भी आप प्रोडक्ट वेबसाइट पे देखेंगे तो नीचे पिन कोड होगा, तो आप पिन कोड डालें, अगर वहाँ डिलीवरेबल है तो ही आगे प्रोसीड करें, नहीं तो अभी नहीं मिल रहा। इसके बाद है कि ईशा क्या वेबसाइट से बेच रहा है अभी? हाँ, वेबसाइट और उनकी कुछ शॉप्स हैं इंडिया में, तो वहीं से बेच रहे हैं, और कुछ पाँच छः कंट्रीज हैं जहाँ पर ये अभी डिलीवर करते हैं। इसके अलावा ये कहीं डिलीवर नहीं करते, आप इनकी वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। और भी कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो मुझे अभी <laughs> याद नहीं आ रहे, तो अगर आपको लगता है मैं भूल गया तो कमेंट बॉक्स में या इंस्टा पे मैं रिप्लाई कर दूंगा। ज़्यादा हो जाएंगे तो मैं सॉरी वीडियो नया बना देंगे। और last but not the least कि ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, कभी भी नहीं है। मुझे तो अभी तो किसी की भी स्पॉन्सरशिप नहीं मिली है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपन अपनी मेहनत कर रहे हैं, तो मुझे कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है। बस मैंने ईशा से इस बार नए प्रोडक्ट देखे, मैंने मंगा लिए, तो इसीलिए मैंने कहा यार दोबारा एक वीडियो डाल देते हैं, क्योंकि वो पुराने हैं तो क्या है मुझे अपडेट करने पड़ेंगे। उस टाइम मुझे ज़्यादा पता नहीं था, बोलना नहीं आता था, तो, तो अब वो थोड़ा अपडेट हो गया, तो अपन थोड़े थोड़े जो भी ज़्यादा आस्किंग वाले वीडियोज हैं, देखने वाले वीडियोज हैं, वो हम दोबारा दोबारा डाल देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। जो मतलब नए भी तो लोग जुड़ते हैं ना चैनल पे, तो वो भी देख लेंगे। तो बस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। इंस्टा आईडी अभी आपको दिख रही है, आप तो फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव, जय माँ पार्वती, राधे राधे, जय सिया राम, बाय बाय।